चलिए देखते हैं आज क्या हम इस वीडियो में देखते हैं। Delhi University Admission 2023। आपको यहाँ पर मैं सर्च करके दिखाता हूँ अच्छे से सारी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेसर के साथ में आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि आप रजिस्ट्रेशन कहाँ से कर सकते हैं। Application Form आपको पता चल जाएगा, डेट पता चल जाएगा, Eligibility पैटर्न, Syllabus सब कुछ यहाँ पर पता चलने वाली है। Delhi University for conducted university. अब ये क्या होता है, यूनिवर्सिटी आपको एग्ज़ाम दे, दे देगी और आपको देना पड़ेगा। फिर जो भी डेट सेट की रहेगी उस डेट पे आपको एग्ज़ाम देना होता है। अ, कौन से कौन से कोर्स के लिए यहाँ पर अलग अलग कोर्स है, अंडर ग्रेजुएशन है, पोस्ट ग्रेजुएशन है, डॉक्टर लेवल का कोर्सेस यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं आप। अगर आप यूजी के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसके लिए यहाँ पर सी यू सेट का बोर्ड एग्ज़ाम देना पड़ता है, आप अच्छे मार्क्स सिक्योर करने पड़ेंगे। पीजी के लिए यहाँ पर D U E T exam देना पड़ेगा। ओके, और यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें होती हैं, आप क्विक लिंक्स देख सकते हैं, यहाँ पर Preparation Tips देख सकते हैं, इसमें बहुत सारी टेबल्स के अंदर आती है। अब यहाँ पर हाईलाइट्स वगैरह मैं बताना चाहूँगा कुछ। तो देखो अभी डी यू जो है Delhi University, इसका आप एग्ज़ाम देंगे तो उसके लिए Application Form फिल करनी पड़ेगी। एग्ज़ाम का जो टाइप है ना यूजी एंड पीजी लेवल का होता है, एग्ज़ाम लेवल स्टेट लेवल का होता है। कोर्स कोर्स आपको ऑफर कर रहा है engineering, medical, pharmacy and other courses. Okay, national testing agency ये कंडक्टिंग बॉडी है। एप्लीकेशन मोड ऑनलाइन मोड है, एग्ज़ाम मोड जो है ऑनलाइन है, एग्ज़ाम डेट जो है पता नहीं अभी आपको आएगा। ऑफिशियली आपको चेक करनी है, ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करनी है और वहाँ पर आपको डेट मिल जाएगा। एग्ज़ाम का जो ड्यूरेशन रहेगा दो घंटे के लिए रहेगा। एक इंपॉर्टेंट Dates के बारे में बात करना था, फॉर अगर यूजी के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए आप इंपॉर्टेंट Dates क्या देखेंगे, जैसे आपके Application Form कब रिलीज़ होंगे, आपके लास्ट डेट क्या Application Form रिलीज़ होने के, आपका लास्ट डेट क्या Application Form का फ़ी पे करने का, Application Form करेक्शन कब आएँगे, ठीक है, एडमिट कार्ड कब आएँगे, सभी की जो डिटेल्स होती हैं आपको यहाँ पर टेबल में दिखता है। तो ये टेबल अभी कुछ भी इसमें जो डेट है बताया गया है वो कोई भी कंफर्म डेट नहीं है, कोई भी अनाउंस डेट नहीं है, तो इस डेट को अभी आपको नहीं लेनी है। आपको सिंपली क्या करनी है, इसका ऑफिशियल वेबसाइट चेक करनी है, वहाँ पर डेट आपको मिल जाएगा। ओके, अगर आप पीजी के लिए अप्लाई किए हैं तो उसके लिए अलग रजिस्ट्रेशन फीस वगैरह सब कुछ यहाँ पर शेड्यूल आपको चेक करना है। ओके, Application Form ऑफिशियल वेबसाइट पर रिलीज़ कर दी जाती है, वहाँ पर आपको क्या करना होता है, सिंपली आपको चेक करनी होती है, जो ऑफिशियली आपको चेक करनी है, फिर वहाँ से आपको अप्लाई करनी है officially. Last date to submit the application form for UG in third week of May, admit card जो भी है सारी चीज़ें तो आपको फिल करनी है। डॉक्यूमेंट्स में जो भी मेंशन किया रहता है उसमें किस तरह से करनी है, इंस्ट्रक्शंस दी जाती है, वो इंस्ट्रक्शंस को देखनी होती है, फिर आपको आगे का प्रोसेस कंप्लीट करनी पड़ती है। Note down your registration number, user ID, password further users के लिए। Print out of the application form जब आपका सबमिट करके हो जाए। अब बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ी के। फ़ी में क्या होता है, सिंपली आपको इंपॉर्टेंट स्टेप है ये लास्ट का, Application Form कंप्लीट होने के बाद आपको उस Application Form के फ़ी पे करने पड़ते हैं, ऑनलाइन मोड से हो जाएगा। जनरल कैटेगरी के लिए, रिजर्व कैटेगरी के लिए, सारे कैटेगरीज के लिए अलग अलग यहाँ पर फ़ी सेट किया गया है। पीजी के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो पीजी के लिए यहाँ पर अलग होता है। अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं या फिर S C S T category से बिलोंग करते हैं, सबके लिए यहाँ पर अलग अलग फीस है। Application Form करेक्शन के बारे में बात करना चाहता हूँ। Application form correction online mode से रिलीज़ कर दी जाएगी। जो आप डेट फिक्स रहेगा उस डेट पे ही चेक करनी होगी, नहीं तो आपको डेट नहीं मिलेगा। ओके, फिर उसके बाद Application Form क्राइटेरिया है जो यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो क्या सेट किया गया यहाँ पर यूजी के लिए। अगर department of Delhi University acceptance यहाँ पर आपको कितने परसेंट मार्क्स चाहिए होते हैं, फिफ्टी परसेंट मार्क्स चाहिए होते हैं, ठीक है, एडमिशन लेने के लिए, तो आपको डायरेक्टली एडमिशन मिल जाएगा। और यहाँ पर आपको एज लिमिट जो है सेट किया गया है, no minimum age limit set किया गया for the examination cells. Okay, course options यहाँ पर course like medical courses of the India, bar counselling of the India more, तो एज लिमिट यहाँ पर सेट नहीं किया है, देयरफॉर मैं आपको एज नहीं बता सकता। ओके, तो एज आपको उस समय पता चलेगा जब Application Form फिल करने जाएंगे और वहाँ पर आपको एक इंस्ट्रक्शन दी जाती है, उस इंस्ट्रक्शन में आपको पता चलेगा कि आपकी एज क्या होनी चाहिए, तो अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं पीजी कोर्सेज के लिए। तो यहाँ पर आप पीजी के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो साइंस की फैकल्टीज यहाँ वगैरह सब चेक कर सकते हैं। उसके लिए अलग अलग परसेंटेज चाहिए होते हैं, हर एक का अलग अलग यहाँ पर होता है, जियोलॉजी, केमिस्ट्री, जूलॉजी, बोटेनी का सबका अलग अलग यहाँ पर सेट किया गया है। फैकल्टी ऑफ आर्ट्स का यहाँ पर अलग अलग सेट किया गया है, कितना परसेंटेज चाहिए, कितने क्या मार्क्स चाहिए, कौन सा ग्रेजुएशन आपने किया, कौन सा डिग्री किया, सब पे अलग अलग सेट किया गया है, ठीक है। फैकल्टी ऑफ लॉ, तो लॉ का भी अलग है यहाँ पर, कितने साल का कंप्लीट हुआ रहना चाहिए, मिनिमम कितना कंप्लीट होना चाहिए, परसेंटेज कितना चाहिए फॉर जनरल के लिए, हर एक हर एक चीज़ के लिए। ओके, एग्जाम पैटर्न में क्या होता है, सिंपली ये इन्फॉर्मेशन हर एक बच्चे को चाहिए होता है, तो, तो जो बच्चे यहाँ पर प्रिपेयर करना चाहते हैं एग्जाम में, कोई भी चीज़ मिस आउट नहीं करनी एग्जाम पेपर पैटर्न्स में। Mode online mode, duration of दो घंटे के लिए एमसीक्यूज टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस रहते हैं, इंग्लिश लैंग्वेज यूज होंगी। Four marks would be allotted for every correct answer पर, one marks would be deducted for every wrong answer पर, ठीक है। Syllabus आपको ऑफिशियली आपको मिल जाएगी ऑनलाइन मोड से, आप चाहें तो मिल सकता है, वहाँ पे चेक करना होता है। जब अभी एग्जाम तो अभी नहीं आया, तो आपको Syllabus मिलने के बाद आपको फिर क्या करना होगा, Preparation tips are the best way to which you can prepare for exam, ठीक है। Preparation tips are very helpful for candidates. यहाँ पर काफ़ी ईजी पड़ जाता है ताकि आपको एक टास्क रहता है, एक टिप्स रहता है जो यहाँ पर आपको दिए गए हैं, काफ़ी मैं बता सकता हूँ श्योरली आपको हेल्प करेगी। फर्स्ट आपको कोई एक टाइम टेबल बनानी है, फिर शॉर्ट आउट योर, आपको Syllabus पे ध्यान देनी है, prepare your best books for exam, solve mock test, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर टिप्स हैं। इस टिप्स को एक बार ज़रूर फॉलो करें, कुछ टिप्स यहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे हैं। ओके, टिप्स फॉलो करें। और यहाँ पर आपको बुक्स कौन से प्रेफर करने हैं, best way to which you can prepare for exam, तो यहाँ पर बुक्स केमिस्ट्री के देख सकते हैं, फिजिक्स के देख सकते हैं, सबके अलग अलग यहाँ पर बताए गए हैं जो काफ़ी अच्छे हैं, रिकमेंड किए गए हैं, आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। एडमिट कार्ड को ऑफिशियली आपको मिल जाएगा, वहाँ पर चेक कर सकते हैं और वहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है, जो काफ़ी ईजी है। आंसर की, ओके, आंसर की सबसे पहले तो आप ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करें, वहाँ पर आपको आंसर की मिल जाएगा।
वहाँ पे आपको roll number and date of birth डालना पड़ेगा ताकि आप एक्सेस हो पाएँ और फिर आपको आंसर की देखने को मिल जाएगा ऑनलाइन मोड से। रिजल्ट ऑफिशियली आपको डिक्लेयर कर दी जाएगी, वहाँ पर आपको मिल जाएगा रिजल्ट, ठीक है। मेरिट लिस्ट ऑफिशियल वेबसाइट पे रिलीज़ कर दी जाती है, वहाँ पे मेरिट लिस्ट को चेक कर सकते हैं जो भी मंथ में सेट किया रहेगा। Cut off, cut off are the minimum marks that the candidate has to score the qualification examinations, ठीक है। कट ऑफ आपको पता चलेगा उस कट ऑफ में, अगर कट ऑफ होता है रिलीज़ तो उस कट ऑफ का मतलब होता है कि आपके लिए हर एक कैटेगरी के लिए वो मार्क्स सेट किया रहता है कि अगर आप कौन से कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जनरल लाइक जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको सेवेंटी परसेंट मार्क्स चाहिए या फिर सिक्सटी परसेंट मार्क्स चाहिए होता है, उन लोगों के लिए उतना परसेंट मार्क्स सेट रहता है। अगर आपका रिजर्व कैटेगरी में से कौन सा कैटेगरी है, एस टी कैटेगरी हो गया, S C O, B C, O B C, बहुत सारी कैटेगरीज होती हैं, तो उन सारी कैटेगरीज के लिए अलग अलग मार्क्स सेट किए रहते हैं। उतना मार्क्स आपको कम से कम सिक्योर करनी है तो ही जाकर आप एलिजिबल हो सकेंगे, नहीं तो नहीं हो पाएंगे, ठीक है। एडमिशन काउंसलिंग की यहाँ पर बात हो रही है, जिसमें काउंसलिंग का प्रोसेस होता है जब आपका मेरिट लिस्ट में नाम आ जाता है, तो परफॉर्मेंस अच्छे हैं, काफ़ी अच्छे हैं, तो आपका मेरिट लिस्ट में नाम आ चुका है। सो that आपको क्या करना पड़ेगा, जो वेरिफिकेशन का प्रोसेस होता है वो कंप्लीट करना पड़ेगा, ठीक है। Tenth class marksheet certificate, twelfth marksheet certificate, transfer certificate, migration certificate, बहुत सारे सर्टिफिकेट्स हैं। तो ये सारे के सारे सर्टिफिकेट्स को आपको क्या करनी है, ऑफिशियली यहाँ पर चेक करनी होती है। फिर आपको क्या करनी है, रजिस्ट्रेशन करते समय सारी चीज़ों को आपको कंप्लीट करनी है, ओके। ओके, सारे पॉइंट्स यहाँ पर आपको अच्छे से डिस्क्राइब, अच्छे से एक्सप्लेन किया गया, आप इसको जरूर चेक करें। And thank you so much for watching my video, thank you.